जो लोग ब्रह्मा विष्णु महेश को भगवान मानने से इनकार करते हैं, वो लोग gujarat की भावनाओं के साथ खेलेंगे। कांग्रेस तो कहती है कि इस देश की माल मिलकत पे जो अधिकार हिंदुओं का है उससे ज्यादा अधिकार तो लघुमतियों का है। भारत जोड़ो जो यात्रा है उससे पहले उनको कांग्रेस जोड़ो यात्रा करनी चाहिए। हार्दिक पटेल अकेला पार्टी नहीं छोड़ा, सिंधिया जी से लेकर आरपीएन सिंह से लेकर जितिन प्रसाद है, गुलाम नबी आजाद है, कपिल सिब्बल है, बड़ा लंबा लिस्ट है। जो लोग ब्रह्मा विष्णु महेश को भगवान मानने से इनकार करते हैं उन लोगों को gujarat के लोग कभी स्वीकार नहीं करते।
नमस्कार, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे बीजेपी नेता हार्दिक पटेल की। जी हाँ, आज के इस प्रोग्राम में हार्दिक पटेल के बारे में कई ऐसी बातें बताएंगे कि आखिरकार क्या कुछ वजह है कि हार्दिक पटेल ने कांग्रेस का दामन छोड़ दिया और आखिरकार क्यों बीजेपी ने उन्हें gujarat के चुनाव में सबसे बड़ी हॉट सीट ऑफर की है। जी हां, आपको बता दें कि आज gujarat चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने मतदाताओं की, यहां पर माफ कीजिएगा, जिस तरह से जो कैंडिडेट हैं उनकी पहली लिस्ट जारी कर दी है। एक सौ बयासी विधानसभा सीट में से एक सौ साठ विधानसभा सीटों पर यहां पर कैंडिडेट्स का ऐलान कर दिया है और अब इन्हीं में शामिल है हार्दिक पटेल भी। हार्दिक पटेल की अगर बात करें तो gujarat की राजनीति में काफी बड़ा नाम हार्दिक पटेल का है, क्योंकि जिस तरह से बीजेपी में शामिल हार्दिक पटेल हुए, जी हां, आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेताओं में से एक माने जाते थे हार्दिक पटेल। हार्दिक पटेल जब तक कांग्रेस में रहे, कांग्रेस को मजबूत करने का काम वो gujarat में कर रहे थे। कांग्रेस पार्टी और साथ ही समर्थकों को ये पूरा विश्वास था कि हार्दिक पटेल का साथ पाकर gujarat में कांग्रेस इतिहास रच सकती है। लेकिन यहां पर हार्दिक पटेल जो कि कांग्रेस पार्टी के सबसे ज्यादा वफादार चहेते माने जाते थे, उन्होंने बीते अठारह मई को कांग्रेस पार्टी को सबसे बड़ा धोखा दे दिया। जी हां, इस्तीफे की खबरों के बीच लगातार हार्दिक पटेल इस बात से इनकार करते रहे कि नहीं, कांग्रेस के साथ रहेंगे, कांग्रेस का दामन नहीं छोड़ेंगे, कांग्रेस पार्टी के साथ ही चुनाव लड़ेंगे। लेकिन यहां पर क्या कुछ हुआ वो हम सभी ने देखा। अठारह मई को कांग्रेस पार्टी से हार्दिक पटेल ने इस्तीफा दे दिया और उसके बाद बीजेपी में भी शामिल हो गए। बीजेपी में किस भव्य तरीके से हार्दिक पटेल की एंट्री हुई वो हम सभी ने देखी, क्योंकि बीजेपी gujarat की जनता के बीच ये मैसेज पहुंचाना चाहती थी कि जो इक्का कांग्रेस पार्टी के पास था अब वो बीजेपी के हाथ लग चुका है। जी हां, gujarat की राजनीति में हार्दिक पटेल एक ऐसे नेता है जिन पर जनता बहुत भरोसा करती है। यही वजह है कि हार्दिक पटेल को gujarat में यहां पर वीरमगाम विधानसभा सीट से टिकट देने का फैसला gujarat में किया गया है। बीजेपी ने बड़ा ऐलान किया है और अब यहाँ पर लगातार सवाल ये उठ रहा है कि जो भरोसा भारतीय जनता पार्टी ने hardik patel पर दिखाया है, क्या वो भरोसा पूरा कर पाएंगे? क्योंकि यहाँ पर जिस तरह से चुनावों की तारीखों का ऐलान हो चुका है, 1 दिसंबर और 5 दिसंबर को gujarat में मतदान होना है और 8 दिसंबर को रिजल्ट भी आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर अब देखने वाली बात यही होगी कि कांग्रेस का दामन छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए hardik patel पर क्या जनता भरोसा कर पाएगी, क्योंकि लगातार उन्हें धोखेबाज जैसे कह सकते हैं उन पर इल्जाम लग रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी के नहीं हुए तो क्या बीजेपी के होंगे। इस तरह के लगातार सवालों में घिरते हुए hardik patel नजर आए और यहां पर देखने को भी मिला कि किस तरह से hardik patel पर लगातार सवाल उठते रहे। ऐसे में आज के इस प्रोग्राम में हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिरकार कौन है hardik patel और क्या किस तरह से उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की। लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो यही है कि आखिरकार hardik patel किन प्लान्स पर काम करने वाली है। आज के प्रोग्राम में हम आपको वो स्पेशल इंटरव्यू भी दिखाएंगे जो यहाँ पर लिया गया है हमारे एंकर के द्वारा। इस hardik patel का इंटरव्यू, जो स्पेशल इंटरव्यू लिया है और जो बातचीत gujarat चुनाव को लेकर hardik patel के साथ हुई है। तो बिना किसी देरी के अपने इस खास प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं।
हमारे साथ बीजेपी के फायर ब्रांड नेता और मुख्य रूप से वो देश की राजनीति में, मुख्य धारा राजनीति में उनकी पहचान बनी पाटीदार अनामत आंदोलन से। तो हमारे साथ बीजेपी के नेता hardik patel मौजूद हैं और चुनाव की सरगर्मी के बीच में उन्होंने समय निकाला। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका next9life आपका।
स्वागत है हमारे घर पे आपका।
सर, पहला सवाल आपसे यही है कि एक 29 वर्षीय युवा hardik patel नए gujarat के लिए क्या सपने देख रहे हैं?
देखिए, स्वाभाविक रूप से हर एक व्यक्ति का अपने स्टेट के लिए, अपने देश के लिए विजन के साथ राजनीति करना ही उचित रहता है, क्योंकि जिनके पास विजन नहीं होता वो कभी कुछ नया नहीं कर सकते। तो स्वाभाविक रूप से हमारा gujarat आज सिर्फ देश का मॉडल नहीं बल्कि पूरे विश्व का एक नए मॉडल के रूप में लोगों के बीच आया है। यहाँ का डेवलपमेंट हो, यहाँ सुरक्षा की बात हो, ग्रामीण इलाकों में बिजली की बात हो, स्कूलों की बात हो, तो स्वाभाविक रूप से इन्हीं चीज़ों को और ज़्यादा बेहतर बनाने का ख्वाब हम नौजवानों में है। और gujarat, काफ़ी नौजवान यहाँ पर पढ़ाई लिखाई करके जब बाहर निकलते हैं तो एक नई उम्मीद और ऊंचाई के साथ है। और gujarat के लोगों ने, चाहे स्वतंत्र संग्राम की बात हो तो गांधी जी हो, सरदार पटेल हो, उसके बाद देश में मोरारजी देसाई जी की बात हो, अमित भाई शाह हो, नरेंद्र भाई मोदी हो, तो इन लोगों ने इस gujarat को सुंदर और बेहतर बनाने का काम किया। तो आने वाले दिनों में हम नौजवानों को भी इसमें और कुछ अच्छा करने के लिए काम करना चाहिए। मुझे भरोसा है कि हम नौजवान इसमें काम करेंगे।
आपने नौजवानों की बात की, इस बार चुनाव में आम आदमी पार्टी दिल्ली से आई है, उनका दावा है, जैसे आपने शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार की बात की कि शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार का देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो मॉडल है वो एक आत्मा की तरह है जिसके बारे में जानते सब है लेकिन दिखाई किसी को नहीं देता। तो मसला क्या है?
देखिए, स्वाभाविक रूप से अगर हम बात करें कि अमित भाई शाह की जो पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट का जो इलाका है, इसमें नौ ऐसी मॉडल स्कूल बनाई गई है बारह करोड़ के खर्चे से। इसको देखने के लिए विदेश के कई सारे लोग आकर भी चले गए हैं। गुजरात में आपको ये बताते हुए मुझे गर्व होता है कि गुजरात में हर जिले में मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज बने हुए हैं। ग्रामीण इलाकों में अगर आप कच्छ में चले जाएंगे तो आपको लगेगा कि ये प्रदेश का आखिरी इलाका सबसे बड़ा जिला है, उस जिले में सबसे ज़्यादा स्कूल बनी हुई है, जो पाकिस्तान से सटा हुआ जिला है। तो यहाँ पर शिक्षा हो, रोजगार हो, हेल्थ हो, इन सारे मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी ने काम किया और इसीलिए तो गुजरात की जनता भारतीय जनता पार्टी को चुनाव जिताती है। जो लोग दिल्ली से आए हैं, जो बात करते हैं हम फलाना करेंगे, फ्री में देंगे, गुजरात के लोग हमेशा अपने आप को प्रूव करके कुछ लेने में ध्यान रखते हैं। फ्री में कुछ नहीं चाहिए यहाँ के लोगों को। और एक जमाना था, आप जब यहाँ बैठे हैं तो रात को लाइटें नहीं हुआ करती थी। आज हमारे गुजरात में 24 घंटे घर के लिए बिजली आती है, किसानों को 10 घंटा बिजली मिलती।
तो ये थे हार्दिक पटेल, जो आज गुजरात में एक सबसे बड़ी हॉट सीट पर उम्मीदवार की तरह उतारे गए हैं। और अब देखने वाली बात यही होगी कि बीजेपी ने जो भरोसा हार्दिक पटेल पर जताया है, क्या वो भरोसा हार्दिक पटेल को लेकर गुजरात की जनता जताती हुई नजर आएगी? क्या वो भरोसा यहाँ पर कायम नजर आएगा? और वहीं दूसरी ओर सवाल ये भी उठ रहा है कि आखिरकार कांग्रेस पार्टी हार्दिक पटेल के अपोजिट किस कैंडिडेट को उतारती है, क्योंकि लगातार ये भी सवाल उठ रहा है कि आखिरकार अब विपक्ष का अगला कदम क्या होगा, क्योंकि बीजेपी यहां पर अपनी चाल चल चुकी है। तो देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होगा। आज के लिए इस खास प्रोग्राम में इतना ही। बाकी ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life. नमस्कार।